ये कहानी एक शिल्पा नाम की लड़की की है जो अपने माता पिता के साथ हंसी खुशी रहती थी। उसके माता पिता उसे बहुत प्यार करते थे। वो भी अपने माता पिता से बहुत प्यार किया करती। शिल्पा को अपनी माँ के हाथ का बना हुआ केक बहुत पसंद था, इसलिए वो हमेशा अपनी बर्थडे पर अपनी माँ का हाथ का बना हुआ केक काटा करती। एक दिन शिल्पा का बर्थडे होता है। वो अपने कमरे में तैयार हो रही थी कि तभी उसकी माँ उर्मिला उसके लिए केक बनाकर लाती है और उससे कहती है, मेरी प्यारी बच्ची, ये देखो मैंने तुम्हारे लिए केक बनाया है, चलो अब इसे काटते हैं। शिल्पा बहुत खुश हो जाती है और अपनी मम्मी के साथ उसके हाथ का बनाया हुआ केक काटने लगती है। शाम को शिल्पा की बर्थडे की पार्टी होती है। तभी शिल्पा के पिताजी आनंद उसके लिए ढेर सारे गिफ्ट लाते हैं, जिन्हें देखकर शिल्पा बड़ी खुश हो जाती है। आनंद अपनी बेटी को गोद में उठाकर उससे कहते हैं, बेटी मैं दुआ करता हूँ कि तुम्हें सारे जहाँ की खुशी मिले, तुम सदा खुश रहो और हमेशा हंसते खेलते रहो। पिताजी, इस बार आपने मुझे कोई सरप्राइज नहीं दिया जैसे आप मुझे हमेशा दिया करते थे। इस बार कुछ अलग क्यों नहीं किया आपने? मेरी प्यारी बच्ची, क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं तुम्हारे लिए कोई सरप्राइज नहीं लाऊंगा? मैंने तुम्हारे लिए बहुत अच्छा सरप्राइज रखा है जिसके लिए तुम्हें मेरे साथ चलना होगा। हम तुम्हारी मम्मी को भी लेके चलेंगे। उसके बाद आनंद उर्मिला और शिल्पा को अपनी कार में बैठाकर शिल्पा के बर्थडे सरप्राइज को दिखाने लेकर जाता है। लेकिन कहते हैं ना, ज्यादा खुशी को हमेशा नजर लग जाती है। ऐसे ही शिल्पा की खुशियों को भी किसी की नजर लग गई। रास्ते में जाते जाते उनका ट्रक से बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया। चारों तरफ सन्नाटा सा छा गया। शिल्पा बेहोशी की हालत में थी, लेकिन वो अपनी नन्ही आंखों के आसपास से नजारे देख रही थी, जिसमें उसके माता पिता खून में लगभग जमीन पर गिरे हुए थे। उन्हें कोई उठा के ले जा रहा था। शिल्पा को ये भी महसूस हो रहा था कि कोई आया उसकी मदद करने लगा। कुछ घंटे बीत जाते हैं जब शिल्पा को होश आता है। उसकी आंखें हॉस्पिटल के अंदर खुलती है। वो अपने चारों तरफ देखती है, उसे उसके माता पिता नहीं दिखाई देते। तभी एक डॉक्टर आता है, उससे कहता है, कैसी हो बेटा, अब तुम्हें ज्यादा परेशानी तो नहीं? अगर कोई भी दिक्कत है तो तुरंत नर्स को बताना। शिल्पा बहुत डरी और सहमी होती है और हिचकिचाते हुए पूछती है, म, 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 मेरे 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 पिताजी कहाँ हैं? और मेरी मम्मी हमारे साथ ही थी, वो भी कहीं दिखाई नहीं दे रही। मुझे मेरे मम्मी पापा के पास ले चलो, मुझे उनके पास जाना है। शिल्पा की बात सुनकर डॉक्टर गंभीरता से सोचने लगते हैं और बहुत ही शांतिपूर्वक शिल्पा से कहते हैं, मैं जानता हूँ कि ये दौर तुम्हारे लिए बहुत ही मुश्किल होने वाला है, लेकिन तुम्हें संभलना बहुत जरूरी है। आज जो भी हुआ उसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं, बस ये जो किस्मत का खेल है जो अचानक से तुम्हारे साथ हो गया, इसे तुम्हें साहस पूर्वक अपनी हिम्मत को बनाकर रखना होगा। शिल्पा बहुत डर जाती है और घबराहट में डॉक्टर से कहती है, डॉक्टर साहब आप अपनी बातों को घुमा क्यों रहे हो? सीधा सीधा बताओ कि आखिर हुआ क्या है, मुझे सिर्फ और सिर्फ सच सुनना है। डॉक्टर गंभीरता से शिल्पा को बताते हैं, जब तुम अपने माता पिता के साथ कार में जा रही थी, अचानक से ट्रक में तुम्हारी कार का एक्सीडेंट हो गया था, जिसकी वजह से तुम्हारे माँ और तुम्हारी पिताजी को बहुत गहरी चोट आई। तुम्हारी माँ को तो हम बचा नहीं सके, वो अब इस दुनिया में नहीं रही, और तुम्हारे पिताजी जिंदा है। कुछ ही घंटों बाद उन्हें होश आ जाएगा, मुझे माफ करना प्यारी बच्ची, तुम्हारी माँ अब इस दुनिया में नहीं रही। डॉक्टर की बात सुनते ही शिल्पा के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। उसकी आंखों में से पानी निकलना बंद ही नहीं होता। उसकी दुनिया तो पूरी उजड़ जाती है। उसकी हंसती खेलती जिंदगी में जैसे किसी ने आग लगा दी हो। वो फूट फूट कर रोने लगती है और रोते हुए कहती है, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ डॉक्टर साहब, मुझे मेरे मम्मी पापा के पास ले चलो, मुझे मेरी माँ को देखना है। डॉक्टर उसकी माँ की डेड बॉडी दिखाने के लिए उसे लेकर जाते हैं। जब शिल्पा अपनी माँ को मरा हुआ देखती है, वो वहीं बेहोश हो जाती है। कुछ समय बाद जब उसे होश आता है तो उसके पिता उसके सामने खड़े होते हैं। वो अपने पिता को देखकर उनसे गले लगकर रोने लगती है। पिताजी, ये क्या हो गया पिताजी, हमारी हंसती खेलती जिंदगी में ये कैसा पहाड़ टूट गया। मेरी माँ, माँ के बिना मैं कैसे जीऊंगी? मुझे मेरी माँ वापस चाहिए पिताजी, उनके बिना मेरी जिंदगी बिल्कुल अधूरी है। वो मुझे बहुत प्यार करती थी। काश आपसे मेरे बर्थडे का सरप्राइज नहीं मांगती तो शायद ये हादसा नहीं होता। इस सब के जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मैं हूँ। मेरी वजह से आज मेरी माँ मेरे साथ नहीं। माँ के गम में बेचारी शिल्पा सदमे में पहुंच जाती है। उसकी ये हालत देखकर आनंद दिन रात परेशान हो जाता है। शिल्पा खाना पीना भी छोड़ देती है और अपने कमरे में पूरे दिन बंद रहती है। खाना ना खाने की वजह से वो बहुत बीमार हो जाती है। उसकी ये हालत देखकर आनंद सोचता है, अगर शिल्पा इसी तरह अपने ऊपर ध्यान देना छोड़ देगी तो उसे कुछ भी हो सकता है। अब मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही होगा, नहीं तो ऐसे मेरी बच्ची की जिंदगी खराब हो जाएगी। ये सोचकर आनंद के मन में दूसरी शादी का ख्याल आता है। वो एक मोहिनी नाम की लड़की से शादी करता है। मोहिनी शादी के बाद आनंद के घर आती है। वो शिल्पा को बहुत प्यार करने लगती है, लेकिन मोहिनी का ये प्यार ज्यादा दिन तक नहीं टिकता। एक दिन जब उसे दूसरा बच्चा होता है तो वो शिल्पा के ऊपर ध्यान देना बिल्कुल बंद कर देती है। इत्तेफाक की बात है कि मोहिनी को जो बच्चा हुआ था उसका जन्मदिन शिल्पा के जन्मदिन पर ही आता है। इस बात से शिल्पा बहुत खुश थी। पिताजी, कितनी अच्छी बात है ना कि मेरा और बाबू का बर्थडे एक साथ आता है। अब हम दोनों अपना बर्थडे एक साथ मनाया करेंगे। हाँ मेरी प्यारी बच्ची, इस साल तुम्हारा बर्थडे हम बहुत अच्छे तरीके से मनाएंगे। ये सब मोहिनी दरवाजे के पास खड़ी होकर सुन लेती है और आग बबूला हो जाती है। वो मन ही मन सोचती है, नहीं ये नहीं हो सकता, इस मनहूस के साथ मेरे बाबू का जन्मदिन नहीं मनाया जाएगा। क्या पता इस मनहूस लड़के की मनहूसियत मेरे बच्चे पर पड़ जाए, जैसे ये अपनी माँ को खा गई, क्या पता मेरे बाबू के साथ कुछ गलत हो जाए। नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, इसके लिए तो मुझे कुछ ना कुछ करना ही होगा। मोहिनी ये सोचकर बेचारी शिल्पा से पूरा दिन भर काम करवाती है, उसे थोड़ी देर के लिए भी चैन से सांस नहीं लेने देती। मोहिनी बेचारी इतना काम करके बहुत थकती है। ऊपर से अगले दिन उसका बर्थडे होता है। जब वो अपने कमरे में आराम करने जा रही होती है तभी मोहिनी शिल्पा से कहती है, ओ लड़की सुन, कल मेरे बाबू का बर्थडे है और सभी मेहमान आएंगे। मेहमान की खातिरदारी में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। और हाँ, ये ड्रेस कल पहन लियो और सुबह जल्दी उठकर घर का सारा काम करना और खाना भी तुझे ही बनाना है, समझी तू?
ठीक है माँ। मोहिनी शिल्पा को फटी पुरानी ड्रेस देती है ताकि वो सभी मेहमानों के सामने शिल्पा को अच्छे से बेइज्जत कर सके। ऊपर से कल शिल्पा का भी बर्थडे होता है। वो उसे इतना सारा काम बता देती है कि वो बहुत उदास हो जाती है और मायूसी से अपने कमरे में चली जाती है और रोते हुए अपनी माँ को याद करती है। माँ, तुम मुझे छोड़कर क्यों चली गई? जैसे तुम मेरे बर्थडे पर केक बनाया करती थी। मुझे ये सब बहुत याद आता है और मेरी सौतेली माँ तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करती। ऊपर से मेरे बर्थडे वाले दिन मुझसे इतना काम करवाना चाहती है। उन्होंने तो एक बार भी ये नहीं सोचा कि कल भी मेरा बर्थडे है, मेरे लिए नए कपड़े खरीद ले, लेकिन उन्हें तो मेरी कोई परवाह नहीं है। वो बेचारी फूट फूट कर रोने लगती है। तभी खिड़की में से एक सुनहरा और हरा तोता आता है जो शिल्पा की सारी बातें सुनकर उससे कहता है, मैंने तुम्हारी सारी बातें सुन ली है और मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। तुम बहुत ही प्यारी हो और अपने आप को किसी से कम मत समझना। मैं एक अनोखा तोता हूँ। मुझे भगवान ने वरदान दिया है। जहाँ पर भी दुखी लोग होते हैं मैं अपने आप वहाँ पहुँच जाता हूँ। इसीलिए मैं यहाँ तुम्हारी सारी बातें सुन रहा था। मैं अब तुम्हारी परेशानियों को हमेशा के लिए दूर कर देता हूँ। तभी तोता जादू से एक jadui केक बनाता है और शिल्पा को देता है। वो jadui केक बहुत ही टेस्टी दिखता है। चारों तरफ चॉकलेट लगी होती है। केक को देखकर शिल्पा बहुत खुश हो जाती है और तोते से कहती है, अरे इतना प्यारा और सुंदर केक तुमने कैसे बनाया? ये तो बहुत स्वादिष्ट लग रहा है। क्या मैं इसे अभी खा सकती हूँ? नहीं नहीं, तुम इसे अभी नहीं खा सकती। कल जब तुम्हारी सौतेली माँ अपने बच्चे के लिए केक लाएगी तो तुम्हें बस उस केक से इस केक को बदलना है। jadui केक की ये खासियत है कि ये लोगों के दिलों से नफरत को दूर करता है, उनके अंदर प्यार और ममता भरता है। जब ये केक तुम्हारे परिवार वाले खाएंगे तो तुम्हें बहुत प्यार करेंगे। उसके बाद तुम्हारे ऊपर कोई कभी अत्याचार नहीं करेगा। क्या सच में ऐसा हो पाएगा? क्या मेरी सौतेली माँ मुझे अपनी बेटी की तरह प्यार करेंगी? हाँ हाँ, तुम चिंता मत करो, मुझ पर भरोसा रखो। मैं केवल तुम्हारे लिए ही यहाँ पर आया हूँ। अब जब मैंने तुम्हें कहा है तो बस तुम्हें उतना ही करना है। उसके बाद jadui केक का कमाल देखना। शिल्पा बहुत खुश हो जाती है और अगले ही दिन जब पार्टी शुरू होती है तो चुपके से केक को jadui केक से बदल देती है। थोड़ी देर में मोहिनी केक काटती है और सबको खिलाती है। जैसे ही वो खुद खाती है तो उसे सारी गलतियां समझ आ जाती है और वो अचानक से रोने लगती है और शिल्पा को गले से लगा लेती है और वो रोते रोते शिल्पा से कहती है, मुझे माफ कर दो मेरी प्यारी बेटी, मैंने स्वार्थ में कुछ ज्यादा ही गलत कर दिया तुम्हारे साथ। मैंने तुम्हारे बारे में एक बार भी नहीं सोचा। तुम बहुत अच्छी हो और मुझे मेरी गलतियों पर बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही है। अगर हो सके मुझे माफ कर देना मेरी प्यारी बच्ची। माँ, आप ऐसा क्यों सोचती हो? मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। मेरी असली माँ तो मर गई तो क्या हुआ, लेकिन आपने मुझे बहुत प्यार दिया था, वो मैं नहीं भूल सकती। मोहिनी की आंखों में आंसू भर जाते हैं और वो रोने लगती है। उसके बाद से मोहिनी शिल्पा को बिल्कुल अपनी सगी बेटी की तरह प्यार करती है, उसका बहुत ख्याल रखती है। उसके बाद मोहिनी की वही हंसती खेलती पुरानी जिंदगी वापस आ जाती है और इसी तरह सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं।